नमस्कार, मैं भागेश्री डोंगे, विकिबीनियूस की खास पेशकश में आप सभी का स्वागत कर दियूँ जहाँ आप देख रहे हैं देश-प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरे ठाकरे परिवार को अच्छे संकेत मिल रहे हैं, खबर है कि पुर्वमंत्री आधित्य ठाकरे के कारेक्रमों में जनता की खासी भी जूट रहे हैं, वे उद्धो ठाकरे महाविकास आगाडी में भी कमजोर पड़ते दिख रहे हैं, कॉंग्रेस ने ता मिलिंद देवडा का कह महाराष्ट में भाजपा को पिनारे लगाने के लिए गटभंदन किया जाये था, लेकिन इससे कॉंग्रेस को कोई फाइदा नहीं हुआ, तो महाराष्ट में सियासी हलचल के बीच नएकुर्शी मंतरी अब्दूसरतार और राजगे के पुर्वमुख्य मंतरी अशोक चव महाराष्ट में शिवसेना को मजबत करने के कवायाद में चूटे ठाकरे परिवार को अच्छे संकेट मिल रहे है, कबरे की पुर्वमंतरी आदित्य ठाकरे के कारेक्रमों में जंता की खासी भीर चूट रहे है, जिससे बारतिय जंता पार्टी के खेमे में चिंताय बढ़ रहे है, खास बात है कि बीम से चुनाव नजदीक है, संभाव नाय जताय जारी है कि मांदुन के बात चुनाव हो सकते हैं, ऐसे में शिवसेना का उदो ठाकरे कैम, मुखे मंतरी एकनाश शिंदे कैम और भाजपा अपना वच्छस बढ़ाने की कोशिश में, एक भाजपा के रणनीतियों का मानना है कि उद्धो और आदित्य दोनों ही सेना के साथ बगावत की बाते लगातार कर रहे हैं, वे आरोप लगाते हैं कि यह बागियों सत्ता की चाह को दिखाता है, वही भाजपा इस बात को दूर करने की कोशिश में है कि उन्हें महाविकास आगाडी सरकार को गिराने के लिए सेना में गूट का साथ दिया है, वाजपा के पदादिकारी का कहना है कि ठाकरे पुत्र पिता के बयानों का सामना करने के लिए एक अच्छी चुनावी रणनीति की ज़रूरत है, मतदाता कई बाल सहानुभुती से बह जाते हैं, राजन को कोई फाइदा नहीं हुआ, उनका यह बयान शिवसेना के लिए एक संकेत माना जा रहा है, एक तरह से इसके जरिये कॉंग्रेस ने साफ किया है कि गटबंदन से उसे कोई फाइदा नहीं हुआ है, और जुनावी स्थिति के मामले में वह कमजोर ही हुई है, देवडा ने इसके नोचे रे जिसे बहुत से लोगी हमानते हैं कि कंगरेस से गटजोड का हमें बहुत जादा फाइदा नहीं मिला, इसका सबसे जादा फाइदा शिवसेना कोही मिला है, एक तरफ कंगरेस अपना बेस भढ़ाने के नाकाम रही, तो वही शिवसेना लगातार कंगरेस क के कोर्वोटर्स तक पोच बनाती रही है यहां गटवंदन धर्म के खिलाफ पे बिलिन देवडा के बयान से साफ है कि माविकास आगाडी में सब कुछ ठीक नहीं है खास तोर पर यह दो ठाकरे के लिए बड़ी चुनोती है जो एक नाश शिंदे की बगावत चेल रहे हैं महाराष्ट में सियासी हलचल के बीच नएक रुशी मंतरी अब्दू सतार और राज के पुर्वमुख्य मंतरी अशुक चवान के बीच कोई बैठक ने चर्चाए बढ़ा दिये हाला कि दोनों नेता से शिष्टाचार बैठक बता रहे हैं कि कॉंग्रस और शिवसेना नेता के बीच करीब आदे घंटे तक मुलाकात होती रही खास बात है कि विश्वास मत के दोरान भी चवान की गौर्व मजद भी चर्चा में रही है रिपोर्ट के मुताविक अधिकारिक दौर पर नांदेड आये मंतरी सतार ने चवान से मुल उनने कहा कि चवान के पास मराटवणा और महाराष्ट की समझ है वह किसानों के मुद्दे के भी समझते हैं उनका आशिरवात लेने के अलावा मैं कुरुशी मंतरी के तौर पर उनका मारगदर्शन भी मांगूंगा अपने विबाग की समिक्षा बैठक में शामिल होने के तुरंत बाद ही चवान के आवास पर पहुच गए थे करिब आदे घंटे तक कमरे में मुलाकात की जहां किसी को भी चाने की अनुमती नहीं दी बतादे की विधान सभा में शिंदे के विश्वास मत के दोरान भी कॉंग्रेस नेता सदन से गायब रहे थे इस समन में पार् पहली जन सभा उद्व ठाकरे के बेटे और महाराष्ट के पुर्व कैबिनेट मंतरी आदित ठाकरे शिवसमवाद यातरा के जरीए राजवयपी दोरा कर रहे है तो उद्व ठाकरे ने भी राजवयपी महाप्रबोदन यातरा का एलान किया है जिसमें वे जनता के बीच ज सो के बाद शुरू की जाएगी पहली जनसभा उद्व ठाकरे मुख्यमंतरी एकनाशिंदे के गढ़ ठाने शहर के टेम भी नाकामी करेंगे बता दे कि शिवसेना को पहली सत्ता का स्वाद चकने का मोका भी ठाने शहर से ही मिला था उस वक्षिवसेना की कमान दिवंगत आ जाना चा रहा है ताकि आने वाले चुनाओं में उन्हें जीत हासील हो सके उन पर यह आरोप लगता रहा है कि वो जनता के बीच में जाने वाले नेता नहीं है वहीं उनके दादाजी प्रबुधनकार ठाकरे को समासुदारक के रूप में जाना जाता है शूसेना सांसस संजे राउत को सुमवार को विशेश पीमले अदालत से रहत में लिए प्रवरतन निर्दशाले ने राउत के घर पर नो घंटे तक छापे मारी की और फिर उन्हें गिरफ़तार करिया गया अधिकारियों ने कहा कि छापे मारी के अदोरान उन्हें 11.5 राक रूपे की नगदी जब्त की गई संजे राउत को फिलाल ओथर रोड जेल में रखा गया है यही पर NCP के नेता नवाब मलिक और अनिल देश मुख भी बंद है अदालत ने राउत को अनुमती दी है कि वे घर का खाना खा सकते और दवाया भी ले सकते दरसल उन्होंने अदालत से कहा था कि वह दिल के मरीज है और उनके लिए बेट की विवस्ता होनी चाहिए अधिकारियों का कहना है कि अगर उन्हें बाहर निकलने का मोका मिले तो वह सबुतों के साथ छेड़ चाड़ कर सकते हैं वह सबुतों को मिटा सकते हैं और फिर उनकी रिकवरी करपाना आसान नहीं होगा हाला कि उद्धव ठाकरे गुट की शिवसेना और संजे राउत इस कारवाई को राजनिती से प्रेरीत बनाते रहे हैं कॉवर्यस अधिक्ष के चुनाओं में पार्टी के सामने चुनोतिया आती जाती रही है अभी तक उमिद्वारों के नामों को लेकर स्तिती साफ नहीं हो पाई है तो दिल्ली के जंतर मंतर पर सयुक्त किसान मोर्शा ने महापंचायत का एलान किया है देश के अलग-अलग राजों से किसानों का जथा इसमें शामिल होने के लिए राजदानी की तरफ कुछ कर रहा है वहीं मुक्तार अंसारी के विधायक बेटे अब्बास अंसारी की गिरफतारी के लिए पाश और विशेष्टी में बनाई गई है लेकिन वह हाथ नहीं आया है पिछले साथ दिनों से अब्बास मुबाइल फोन का इस्तमाल नहीं कर रहा है तो उधर मध्यप्रदेश से नागदा उन्हेल मार्ग पर एक सड़क हाथसे में चार बच्चों की मौत हो गई है ग्यारा बच्चे घाल हो गए स्कूली वैन बच्चों को लेकर स्कूल जा रहेंगी तबी एक तेज रप्थाल ट्रक में उसको टक कर माल दी इस बीच भाजपा ने जम्मु कश्मीर की संड्रोधित मतदाता सुची में गैरिस्थानिय मतदाताओं को शामिल कराने के मुद्दे पर अपने नेताओं की बैठक बुलाई है यहां मिटिंग नैशनल कॉन्फरेंस की और से बुलाई दे है सरवदलिया बैठक के घिलाफ जबावी रननीती तयार करने के लिए होगी देश भर की इन पाच बड़ी और खास खबर को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हैं हमारे साथ कॉंग्रिस अध्धक्ष के चुनाओं में पार्टी के सामने चुनोतिया आती जाती रहे है अभी तक उमिद्वारों के नामों को लेकर सिती साफ नहीं हो पाई है खबर है कि पहले भी कमान समाल चुके राहूल गांधी इस पर चीप नहीं बनना चाह रहे है साथ ही कहा जा रहा है कि वह गांधी परिवार से बाहर के नेता को प्रमुक का पद पर चाहते हैं जानकारी के अनुकसार कॉंग्रेस ने 20 अगस तक आंतरिक चुनाओं प्रक्रिया पूरी कर लिए सेंट्रल इलेक्शन ऑथोरिटी के अध्धक्षप कॉंग्रेस वर्किंग कमिटी की मिटिंग का इंतजार कर रहे है जो जेयर्मेन के चुनाओं के लिए तारीकों की घोशना करेगी सुत्रों ने कहा कि राहूल अध्धक्षपत के लिए चुनाओं लड़ने के इच्छुक नहीं है और इसके चलते प्रक्रिया अडिर दिख रही है खबर है कि पार्टी में उन्हें मनाने की कोशिश जारी है सुत्रों ने दावा किया है कि वह चाहते है कि अध्धक्ष गैर गांधी को दिया जाए और इसलिए वह बहन प्रियंका गांधी वाडरा को भी नामांकन करने से रोक रहे है वही सोन्या स्वास्त समंधी कार्णों के चलते पद पर नहीं रहना चाहती है कॉंग्रेस राहूल को मनाने की कोशिश कर रही है और प्रियंका को दुसरे विकल्प के तोर पर देख रही है अगर ऐसा नहीं होता है तो सोन्या को पार्टी एकता के नाम पर दोजार चोबिस तक पद पर बने रहने के लिए का जाएगा वही अगर उमिद्वारी को लेकर परिशानी जारी रहती है अशोक गहलोत, मलिका अरजुन खडगे, केसी वेनु गोपाल, कुमारी शहलेजा और मुकुल वासनिक जैसे नेताओं के नाम पर समती बन सकती है दिल्ली के जंतर मंतर पर सयुक्त किसान मोर्चा ने महापंचायत का एलान किया है देश के अलग-अलग राज्यों से किसानों का जथ्था इसमें शामिल होने के लिए राजधानी की तरफ कुछ कर रहा है वही कुछ किसानों का शनिवार से ही दिल्ली पोचनी का सिलसिला शुरू हो गया दिल्ली पुलिस ने इस प्रदर्शन की इजाज़त नहीं दी है ऐसे में महापंचायत के मद्यनजर पुलिस ने बॉर्डर पर सुरक्षा बढ़ा दी है बिना जांज किसी वाहन को राज़दानी में प्रवेश करने नहीं दिया जा रहा है बेरोजगारी, महेंगाई, MSP गैरंटी कानुन, बिजली बिलमाफ देश के किसानों की कजमाफी सहित कई मांगों को लेकर किसान महापंचायत कर रहे है किसानों की महापंचायत की वज़े से दिली के कई इलाकों में जाम लग गया है दिली के बौडर पर गाडिया रेंगती हुई दिखाई दे रहे है किसान नेता शुकुमार का कहना है कि सरकार ने हमारी मांगों को पुरा नहीं किया और नहीं केंद्रिय मंत्री को उनके पत से हटाया हम ब्रधान मंत्री और राष्टपती को एक ज्यापन सोपेंगे किसान लखिमपूर खीरी कांड के पिटित किसान परिवारों को न्याय दिलाने जेलों में बंद किसानों की रिहाई करायना किसान आंदोलन के दोरान, किसानों पर दर्ज मुकद में वापस लेने, देश भर के किसानों की कर्ज माफी, MSP गैरंटी कानून बनाने, किसानों के बिजली माफ करने, अगनिपत योजना वापस लेना सहीद कई मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। हर कारवाई अब्बास के नेटवर्क के आगे धराशाई हो जा रही है। लेकिन वह हाथ नहीं आया। ADCP उत्तरी अनिल्यादों ने बताया कि अब्बास की लोकेशन पिछले कुछ समय में दिल्ली, राजिस्तान, पश्चिम बंगाल, उतराखंड, पंजाब, छतिस गड़ और हैदराबाद में लोकेशन मिली थी। इसके बाद ही उसकी तलाश में पाच और टीमें बना कर इन प्रदेशों में भेजा गया। पिछले साथ दिनों से अब्बास मोबाइल फोन का इस्सेमाल नहीं कर रहा है, उसके कई करिबियों के मोबाइल नमबर सर्विलांस पर लिए गया है। ट्रक ने वैन को टककर मा दी। टककर इतनी भयावा थी कि वैन का अगला हिस्सा पूरी तरह से चिपक गया। जानकारी मिलते ही पुलिस मोगे पर पोची, एम्बुलेंस नहीं मिलने की वज़े से घायल बच्चों को उज्जेन की और जा रही बसों से अस्पताल ले जाया गया। कुछ घायलों को जिला अस्पताल में तो कुछ को नीजी अस्पताल में एडमिट कराया गया। भाजपा ने जम्मु कश्मीर की संशोदीत मतदाता सुची में गयर स्थानिय मतदाताओं को शामिल करने के मुद्धे पर अपने नेताओं की बैठक बुलाई है। मतदाता सुची में चमु कश्मीर में रहने वाले गयर स्थानिय मतदाताओं को शामिल करने की बात कई है। माजपा ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी का बचाओं करते हुए कहा कि उनकी टिपनी कानुनी और समवेधानिक रूप से सही है। मिजबी के मुख्य प्रवक्ता सुनिल सेठी ने कहा कि कानुन के तहट कोई भी व्यक्ति जो भारत का नागरिक है और किसी भी कानुन से प्रतिबंदित नहीं है। वह किसी भी शेत्र, राज या केंद्र शासित प्रदेश में मतदाता बनने का विकल्प चुन सकता है। जहाँ वह समान तहां रहता है जमु कश्मीर में भी इसे ही लागू किया गया है। धारा 370 के अधिकतर रवाधान खत्म किया जाने के बार एक भारत एक कानुन होना चाहिए। सब्सक्राव के लिए मिस यूनिवर्स अंगट हंत्यारी कर रहा है। तो उधर ब्रिटेन की क्विन एलिजाबेट के शेव डेरें ने खुलासा किया है कि महारानी को चैम पेनिस बहुत पसंदे रानी पास साल की उब्रसे सैंड्वीच पसंद करती थी इस बीच चीन में त पाजबडी और खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रही है हमारे साथ। घर पर नहीं है तो उधर उनकी पार्टी के सदस्यों ने कारेकरताव से सड़कपर प्रदर्शन के लिए तयार रहने के लिए कहा है। चलावा पाकिस्तान के इलेक्ट्रोनिक मीडिया रेगुलेटरी ऑथरिटी ने भी खान के भाशन से सीधे प्रसारन पर भी रोक लगा दी है। पाकिस्तान में अलफसंख्यां को पर अत्याशार के मामले थम नहीं रहे हैं। गटना से सीध समाज में गहरी नाराज की देखती को मिडी हैं। गटना पाकिस्तान के खैबेर पक्तून का प्रांथ की है। एस गटना का वीडियो सोशल मेटिया बर खुब वाइरल भी हो रहा है। जिसमें सीध समुदाय के लोगों को पाकिस्तान के एक पुलिस टेशन के बाहर विरोध दर्ज कराते देखा जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक गश अनिवार को सीध समाज की टीचर दीना कौर का कथित तोर पर अफरन कर लिया गया था। रविवार को दीना कौर के परिजनों को बताया गया कि दीना का निकाह हो गया है। पाकिस्तान के पेशावर में दो सीखों की हत्या कर दी गई थी। उस मामले में भारत की तरफ से कडाविरोध दर्ज कराया गया था। दुनिया भर की कई महिलाएं ऐसी हैं जिनका वर्जों से सपना होता है कि वो किसी ऐसी विश्वस्तरिया बूटी प्रतियोगिता में भांग ले जाब वो अपनी सुन्दरता के आगे दुनिया की अन्य औरतों को पच्छाड सके। लेकिन विवा और बच्छे होने पर उनका ये सपना तूट जाता है मगर अब उनका सपना पूरा हो सकता है। का आयोजन किया जाता है ये प्रतियोगिता एक आंतराश्य प्रतियोगिता हे साल 2022 तक इस प्रतियोगिता में केवल वही महिलाए भाग ले सकती थी जिनकी न तो शादी हुई हो और नहीं कोई बच्चा हो लेकिन अब संस्थान एक बड़े बदलाव की और आगे बढ़ र शौकत के लिए जाना जाता है। माराणी एलिजाबेट के बी चौक। निराले है। इसके लिए शौही महल बकीगम Palace में विशेश प्रभंद किये जाता है। ब्रिटेन इस शाही परिवार शान को देश की शान समझा जाता है। ब्रिटेन की क्वेन एलिजाबेट की एक डिश इन डीनो चर्चा में है। दरसल एक स्नाक है जिसे वो आमतर हर रोज लेती है। 15 साल तक उनका शेफ रहा शक्स भी क्वीन की इस पसंद से हैरान है। इसका खुलासा उसने एक वीडियो में किया है। शेफ डेरिन में ग्राणी ने खुलासा किया है कि क्वेन एलिजाबेट को जैम पेनीस बहुत पसंद है। उन्होंने कहा कि राणी पास साल की उम्र से सैंडविच को पसंद करती थी। सैंडविच को ब्रेट ये स्लाइस जैम और मक्षन का उपयोग करके बनाया जाता है। ब्रेटन की महाराणी की ये अजीब पसंद के बारे में शेफ डरिन में ग्रैंडी ने एक यूटूब विडियो में बताया और कहा कि इसे वो दो पहर में चाय के वक्त आज भी लेती है। ब्रेट के साथ थोड़ा मक्षन और जैम लगा कर उन्हें सर्फ किया जाता है। इससे बढ़ रहे तापमान की वज़े से चीन ने साल का पहला राष्टियों सुखा अलट भी जारी किया है। गर्मी की वज़े से चीन की नई नदिया भी सूख रही है। इस बीच एशिया की सबसे बड़ी नदी भी लगबग 3-4 थाई सूख चुकी है। यातंजी नदीम के गिरते जलस्तर के कारण चीन के दक्षिन पच्छिम शहरा चोंकिंग में एक जलमंग नदीम और उस पर बोध्ध मुर्थिया मिली है। ये तीनों वधपुनिमा एक चटान में बड़ी खुपसूर्ती से तराशी गई है। ये मूर्थिया लगबग 600 साल पुरा नहीं हो सकती है। ये मूर्थिया फ्योलियांग नामक वीप चटान में पाई गए। जिने शुरू में मिंग और कींग राजवनशों के दोरा निर्मित रूप से पैचाना गया थ। इनमें से एक में कमल के आसन पर बैठे एक सादू को दर्शाय गया है। चीन में ये मूर्थी मिलने की वजब भीशन गर्मी के कारण नदी का जलस्तर कम होना है। एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन में जलवायू परिवर्तन की वज़े से तापमान बढ़ रहा है और गर्मी के प्रकोप से जिग्यांशी प्रांत में पोयांग जिल ही नहीं। बलकि उसके अलावा 34 काउंटी में 66 नदियों का पानी कम हो गया है। इससे नदिया सुकुड गई है। अकेले हुबेई प्रांत में 42 लाक लोग गंबिर सुके से पिडित है। जमीन में दरारे पढ़ने लगी है। तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। फिर मिलेंगे कुछ नई खबरों के साथ तब तक के लिए देखते रहिए विकेबी न्यूस नमस्कार।